हेलो स्टूडेंट्स, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। कैसे हो आप सब स्टूडेंट्स? इस वीडियो में मैं आपको क्लास ट्वेल्व सब्जेक्ट अकाउंटेंसी का जो हमारा चैप्टर है goodwill nature and valuation, उसका एमसीक्यूज आगे कंटिन्यू कराने जा रहा हूँ। गाइस, इससे पिछले 20 एमसीक्यूज मैं अपनी वीडियोस में अपलोड कर चुका हूँ। आप मेरे चैनल पे जाके देख लीजिए कि goodwill से रिलेटेड जो एमसीक्यूज है कैसे अटैम्प्ट करते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम करेंगे अब 21 से लेके 30 तक, ठीक है जी। तो ये इस चैप्टर का ये लास्ट वीडियो होगा, फिर हम नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। तो चलिए ये क्वेश्चन लिखा 21, a firm earns profit of rupees एक लाख दस हज़ार, the normal rate of return is ten percent, assets of the firms are ग्यारह लाख एंड लाइबिलिटीज एक lakh. Value of the goodwill by capitalisation of AP will be, कैसे आएगा? तो यहाँ पे गाइस ये चार ऑप्शन है। हमें पहले आपको पता है एवरेज प्रॉफिट लिखना है। एवरेज प्रॉफिट कितना है हमारे पास यहाँ पे जो गिवन है एक लाख दस हज़ार। अब दूसरे में हमें क्या करना हो, दूसरे स्टेप में हमें क्या करना है, capitalised value of average profit, वो कैसे आएगा, एक लाख दस हज़ार इंटू सौ डिवाइडेड बाय रेट, रेट कितना है दस, ठीक है जी। तो ये बन गया एक लाख दस हज़ार इंटू सौ बटे दस, तो ये कितना आ गया ग्यारह लाख का। ये कितना आ गया ग्यारह लाख का, ओके जी। और तीसरे पे क्या आएगा, एक्चुअल कैपिटल। एक्चुअल कैपिटल कितनी है यहाँ पे हमारे पास, एसेट्स माइनस लाइबिलिटीज। एसेट्स कितनी गिवन है ग्यारह लाख की, और ये कैपिटल की लाइबिलिटी है एक लाख की। तो ग्यारह लाख में से जब हम एक लाख माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा दस लाख रुपया। कितना आ जाएगा गाइस दस लाख रुपया। और चौथे नंबर पे अब हम क्या करेंगे, कैलकुलेट goodwill. तो goodwill कैसे आएगी बेटे, goodwill आएगी capitalised value of profit minus actual capital, ठीक है जी। तो ये आ जाएगा ग्यारह लाख माइनस दस लाख इज इक्वल टू एक लाख, ठीक है जी। तो goodwill की वैल्यू कितनी आई एक लाख। तो अब देखो ऊपर हमारे पास ऑप्शन क्या है ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन का, ये डी एक लाख, तो ये हमारा आंसर आएगा, ठीक है गाइस। चलिए अब हम आगे डिस्कस करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है under super profit method goodwill is calculated by number of purchase year into average profit. Number B option है number of purchase year into super profit. C option है super profit divided by normal rate of return, और डी ऑप्शन है super profit minus normal profit. तो गाइस जो फॉर्मूला है वो है, आपको पता ना कौन सा है, ये आंसर हमारे पास है number under super profit goodwill is calculated number of purchase year into super profit से मल्टीप्लाई करके, ये सुपर प्रॉफिट से ये वाले फॉर्मूले से सुपर, अ, goodwill कैलकुलेट करते हैं। ठीक है जी, ओके गाइज, चलें आगे चलें। तो नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 23। सो क्वेश्चन नंबर 23 क्या कह रहा है कि Messrs Supertech India has assets of rupees 5 lakh whereas liabilities are partners capital rupees साढ़े तीन लाख, जनरल रिजर्व रुपीज साठ हजार and sundry creditors are rupees 90,000। If normal rate of return is 10% and the goodwill of the firm is valued at 90,000 at 2 year purchase of the super profit, the average profit of the firm will be, हमें इसमें रिवर्स कैलकुलेट करना है, ठीक है, एवरेज प्रॉफिट फाइंड करना है और सुपर प्रॉफिट मेथड से हमें चलना है क्योंकि उसने हमें बताया है यहाँ पे goodwill फर्म की 90,000 है, 2 year purchase of super profit. तो हम पहले लिखेंगे यहाँ पे goodwill, हमें चार ऑप्शंस तो दिए नेचुरली, हमें पहले goodwill लिखना है। Goodwill है S P into number of purchase year, ठीक है जी, परचेज ईयर्स इसमें क्या आएगा, goodwill कितना 90,000 is equal to S P into 2, ठीक है, तो 90,000 इधर जाके डिवाइड हो जाएगा, 90,000 डिवाइडेड बाय 2, एस पी कितना आ गया 45,000, एस पी कितना आ गया 45,000, राइट जी। अब हम आगे क्या करेंगे, नॉर्मल प्रॉफिट ढूंढेंगे। नॉर्मल प्रॉफिट के लिए हमें चाहिए होगा capital, capital into rate by 100। तो कैपिटल कितनी है यहाँ पे, कैपिटल का लिए, के लिए हमें ये गिवन है 3.5 लाख, क्योंकि एसेट्स की वैल्यू कितनी की है 5 लाख की। तो यहाँ पे टी शेप में यहाँ पे बैलेंस शीट बना लेते हैं, 5 लाख की ये एसेट साइड्स है, ये लाइबिलिटी साइड, इसमें हमें लाइबिलिटीज़ कितनी गिवन है 90,000 की, ठीक है जी, और 3.5 लाख के ये कैपिटल है और क्या है 60,000 का रिजर्व, ठीक है जी। तो इन दोनों को मिला के हमारे पास 4,10,000 बना और ये हमारी एक्चुअल कैपिटल है, ठीक है जी। ये हमने एक छोटी सी वर्किंग करके देख ली। तो ये आ गया 4,10,000 इंटू दस बाई सौ, दैट इज 41,000। तो नॉर्मल प्रॉफिट कितना आ गया 41,000। अब super profit is equal to average profit minus normal profit. तो सुपर प्रॉफिट हमारे पास क्यों, कितना गिवन है 45,000, एवरेज प्रॉफिट फाइंड करना है और नॉर्मल प्रॉफिट कितना है हमारे पास 41,000। तो 41,000 हम उधर जाके ऐड कर देंगे, A P is equal to 45,000 plus 41,000, ठीक है जी। तो ये क्या आ जाएगा, ए पी कितना आ गया 86,000। तो इस तरीके से हम इसको सॉल्व करेंगे। तो ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन का जो ऑप्शन है 86 B option is the right answer.
ठीक है गाइस, तो एक बार ये क्वेश्चन मैं आपको दोबारा दिखा देता हूँ। आप वीडियो को स्लो करके पॉज करके साथ के साथ कैलकुलेशन करके देखिए, यह इजी क्वेश्चन है, आपसे हो जाएगा। ठीक है बच्चे, चलिए अब हम आगे डिस्कस करते हैं question number 24। So question number 24 क्या कह रहा है, a firm earned rupees साठ हज़ार as profit, the normal rate of return is 10%। Assets of the firms are साढ़े सात lakh excluding goodwill and liabilities of the firms are दो लाख चालीस हज़ार। Find the value of goodwill by capitalisation of average profit method. तो यहाँ पे सबसे पहले हमें क्या है, एपी कितना गिवन है, 60,000। तो अब दूसरे पे हम क्या करेंगे, capitalised value of average profit, ये कितना आएगा, साठ हज़ार इंटू सौ बाय दस, तो ये कितना आ गया, छः लाख रुपया। और तीसरे में क्या आएगा, एक्चुअल कैपिटल। एक्चुअल कैपिटल कितना है, एक्चुअल कैपिटल के लिए ये देखो उसने बताया एसेट्स हमारे पास सात लाख बीस हज़ार है, तो लाइबिलिटीज माइनस कर दो, assets minus liabilities that is सात लाख बीस हज़ार में से दो लाख चालीस हज़ार माइनस कर दो, तो ये कितना बन जाएगा, चौबीस माइनस कर दो, फोर्टी एट आ गया, तो चार लाख अस्सी हज़ार आ गया। अब चौथे स्टेप पे हम क्या करेंगे, goodwill. Goodwill में हमें क्या करना है, स्टेप दो माइनस स्टेप तीन, that is capitalised value of average profit minus actual capital. तो ये आ जाएगा छः लाख माइनस चार लाख अस्सी हज़ार, तो आ गया एक लाख बीस हज़ार। तो राइट ऑप्शन क्या है क्वेश्चन नंबर 24 में, क्वेश्चन नंबर 24 में राइट ऑप्शन सी एक लाख बीस हज़ार। ठीक है गाइज, ये समझ आ गया आपको, ओके जी। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 25 की। So guys question number 25 क्या कहता है कि Jagat and Kamal are partners in a firm, their capitals कितनी है 3 लाख और 2 lakh. During the year ended their profit earned कितना एक लाख पचास हज़ार, normal rate of return 20% है। Calculate the value of goodwill of the firm by capitalisation method. तो ये भी ऊपर वाले क्वेश्चन की तरह ही है, बट इसमें भी कैपिटल को निकालना सबसे मेन होता है ना। और ये एवरेज प्रॉफिट हमारे पास कितना आ गया एक लाख पचास हज़ार। और दूसरा क्या है, capitalised value, capitalised value of profit कितना आ गया एक लाख पचास हज़ार इंटू सौ बटे बीस। ठीक है, इसको इससे काट दिया और ये पाँच आ गया, ठीक है जी, तो ये बन गया हमारा साढ़े सात लाख, डेढ़ लाख इंटू सौ बटे बीस करके देख लो, साढ़े सात लाख आ गया। ये गाइस कितना आ गया, साढ़े सात लाख। और तीसरे नंबर पे क्या आएगा, एक्चुअल कैपिटल। एक्चुअल कैपिटल के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक्चुअल कैपिटल ये देखो दोनों की गिवन ही है हमें, तीन और दो पाँच लाख रुपया ये आ गया। तो अब क्या करेंगे, चौथे नंबर पे goodwill कैलकुलेट कर लेंगे। goodwill हमारे पास कैसे आएगी, स्टेप नंबर दो माइनस स्टेप नंबर तीन, साढ़े सात लाख माइनस पाँच लाख इज इक्वल टू दो लाख पचास हज़ार। ठीक है जी, तो कितना आ गया, दो लाख पचास हज़ार। तो राइट ऑप्शन यहाँ पे ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन का है डी ऑप्शन, तो ये हमारा आंसर है। ठीक है जी, ढाई लाख यही तो आंसर है हमारा। ओके बच्चे, चलें आगे। ओके जी, तो ये ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हो गए। अब हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की। तो स्टूडेंट्स ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन नंबर क्या कह रहा है, tangible assets of the firm are चौदह lakh and outside liabilities are चार lakh, profit of the firm is डेढ़ lakh and the normal rate of return is ten percent, the amount of capital employed. Yes, capital employed की वैल्यू ढूंढनी है। ठीक है, तो ये टेंजिबल एसेट्स हमारे पास कितनी है, चौदह लाख की। ओके, ये कैसे आएगा, छब्बीस नंबर क्वेश्चन पे हमें क्या ढूंढनी, कैपिटल एम्प्लॉयड। कैपिटल एम्प्लॉयड के लिए हमें क्या करना है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स में ये चौदह लाख हमारे पास गिवन है एसेट्स, एसेट्स हमारे पास गिवन है चौदह लाख की। ठीक है जी, और इसमें से हमें माइनस क्या करना है, लेस लायबिलिटीज, लायबिलिटीज माइनस कर दो चार लाख की, तो एक्चुअल कैपिटल कितनी आ गई, दस लाख की। तो बस यही तो हमें फाइंड करना था। सिंपल जो हमारा A is equal to L plus C वाला फॉर्मूला है उसे हम ए माइनस एल करके हमने कैलकुलेट कर लिया, तो दस लाख आ गया। तो इसका ऑप्शन ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन का क्या है, ए ऑप्शन। सिर्फ कैपिटल एम्प्लॉयड ही कैलकुलेट करनी थी, goodwill नहीं कैलकुलेट करनी थी। ठीक है बच्चे, चले अब हम आगे बढ़ते हैं। AP of the firm, AP कैसे आएगा फर्म का, इस छः lakh, total tangible asset in the firm are अट्ठाईस lakh and outside liabilities are आठ lakh. The in the same type of business normal rate of return is twenty percent and the capital employed of the capital employed. ठीक है, calculate value of the goodwill by capitalisation of super profit method. तो पहले आएगा एपी, एपी हमारे पास कितना है, छः लाख का। दूसरे नंबर पे नॉर्मल प्रॉफिट, नॉर्मल प्रॉफिट यहाँ देखो सिंपल कैपिटल कितनी आ जाएगी, अट्ठाईस में से आठ गया तो बीस लाख की तो कैपिटल रह गई, कैपिटल बीस लाख की इंटू बीस बटे सौ। ठीक है जी, तो ये इससे कट गया, तो ये आ गया चार लाख। ठीक है जी, और नंबर तीन पे super profit is equal to average profit minus normal profit, छः लाख माइनस चार लाख, तो सुपर प्रॉफिट आ गया दो लाख। और अब इसको हमने क्या करना है, capitalised value, capitalised value of super profit, ये कितना आ जाएगा, दो लाख इंटू सौ बटे बीस, तो ये कितना आ गया गाइस हमारे पास, दस लाख आ गया। दो लाख इंटू सौ बटे बीस, ये कितना आ गया गाइस, दस लाख का। ये कितना आ गया हमारे पास, दस लाख का आ गया। तो दस लाख हमारे पास ये ऑप्शन रहा। तो गाइस इस क्वेश्चन को आप ज़रा कूल माइंड से समझिए, कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट से करना था, ठीक है। इसको अंडरस्टैंड करिए ज़रा, फिर मैं अगला क्वेश्चन कराता हूँ आपको, ठीक है गाइस। हो गया, समझ लग गया आपको। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। तो गाइस क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट क्या है, ये रहा हमारे सामने। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, Ram, Ram and Prem are partners in retail business, balance of capital और current account, mind it, capital और करंट इसको ऐड करना पड़ेगा पर इसको माइनस करना पड़ेगा क्योंकि ये डेबिट बैलेंस है। Firm earned an average profit of नब्बे हज़ार, normal rate of return is ten percent, find the value of goodwill by capitalisation. तो यहाँ पे हमारे पास पहले आया एवरेज प्रॉफिट, एवरेज प्रॉफिट कितना है नब्बे हज़ार का। नंबर दो पे हमें क्या कैलकुलेट करना है, capitalised value of average profit. तो ये नेचुरली नब्बे हज़ार है ना, नब्बे हज़ार सौ बटे दस करके ये आ गया नौ लाख रुपया, नौ लाख रुपया। अब तीसरे में क्या आएगा, एक्चुअल कैपिटल। एक्चुअल कैपिटल हम कैसे करेंगे इन दोनों को, ये देखो बीस <coughs> दो लाख और पचास हज़ार, ये बन गया दो लाख पचास हज़ार एक का राम का और प्रेम का, ये दो लाख चालीस हज़ार में दस गया, दो लाख, दो लाख चालीस हज़ार में दस हज़ार माइनस हो गया ना, दो लाख तीस हज़ार, दो लाख तीस हज़ार ये आ गया, ये किसका, प्रेम का, और दोनों को मिला के ये आ जाएगा आठ, चार लाख अस्सी हज़ार, ये कितना आ जाएगा, चार लाख अस्सी हज़ार आ जाएगा, ठीक है जी। और चौथे नंबर पे हमें क्या करना है अब, गुडविल। तो गुडविल फाइंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, स्टेप नंबर दो, स्टेप नंबर दो में कैपिटलाइज वैल्यू है नौ लाख की, और स्टेप नंबर तीन में क्या है, चार लाख अस्सी हज़ार। तो इसमें से हमें ये नौ लाख में से माइनस कर देना है, तो हमारा आंसर क्या आएगा, नौ लाख में से चार लाख अस्सी हज़ार माइनस करने पे चार लाख बीस हज़ार, ठीक है जी। तो पहला आंसर हमारा आ जाएगा, मतलब A option is the right answer. ये रहा ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन का, राइट गाइज, ये हमारा ठीक आंसर है। तो मैं ये इस क्वेश्चन को एक बार स्लो करके दोबारा आपको दिखा देता हूँ, आप इस क्वेश्चन को अंडरस्टैंड करिए, ठीक है जी। बहुत सिंपल क्वेश्चन है।
देखने में क्वेश्चन ऐसे लगते हैं जैसे बहुत बड़े हैं, लेकिन बेसिक चीज़, बेसिक फॉर्मूला सेम है सबके लिए और उसी की आपको ज़्यादा प्रैक्टिस करनी होती है गाइस। ठीक है जी, चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की तरफ। क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है, मतलब ऐसे देखने में लग रहा है बहुत कुछ गिवन है। इन इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन क्या है ट्वेंटी नाइन्थ की, capital accounts of partners Naresh and Vikesh 5 lakh he, balance in the current account Naresh and Vikesh पचास हज़ार एंड चालीस हज़ार रिस्पेक्टिवली, बैंक लोन 10 लाख का, goodwill पचास हज़ार की, इन्वेस्टमेंट पच्चीस हज़ार की, एडवर्टीजमेंट सस्पेंस अकाउंट पंद्रह हज़ार का। Based on the above information capital employed for the purpose of valuation of goodwill will be, मतलब कैपिटल वैल्यू ढूंढनी है हमें, एम्प्लॉयड कितनी है। तो ज़रा ऊपर अगर हम ध्यान से देखें तो हमें कैपिटल बैलेंसेस के हिसाब से दिया है, मतलब लाइबिलिटी साइड के ऑलमोस्ट चीज़ें दी हैं हमें, उसमें से इसको कैलकुलेट करना है कि हम इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे। ठीक है जी, ठीक है बच्चे, समझ लगा आपको? तो पहले इसको अंडरस्टैंड करिए कि कैपिटल की वैल्यू कैसे आएगी। कैपिटल की वैल्यू हमारे पास गिवन है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन का अगर मैं देखूँ तो सबसे पहले हमारे पास ये आ जाएगा दोनों का पाँच पाँच दस, तो कंबाइंड, कंबाइंड कैपिटल, कैपिटल कितनी आ गई दस लाख की। इसमें से हमें लेस क्या कर देना है, इसमें से लेस हमें, अच्छा करंट अकाउंट भी है, ओके, प्लस करंट अकाउंट का ऐड कर देना है, ऐड करंट अकाउंट का बैलेंसेस ऐड पहले कर लो, add current account, current account के दोनों के बैलेंसेस कितने हैं चालीस और पचास, ये कितना आ जाएगा नब्बे हज़ार, ये नब्बे हज़ार आ गया। तो हमारे पास क्या बन गया दस लाख नब्बे हज़ार। और उसमें से अब हमें लेस क्या कर देना, एक तो goodwill की वैल्यू, goodwill की वैल्यू कितनी है पचास हज़ार लेस कर देनी है। उसके बाद हमें क्या कर देना है इन्वेस्टमेंट की वैल्यू लेस कर देनी है पच्चीस हज़ार, और उसके बाद advertisement suspense account, advertisement suspense account हमें माइनस करना पंद्रह हज़ार का। तो इसके बाद जो वैल्यू आएगी वो आएगी actual capital employed, actual capital employed की वैल्यू आ जाएगी। ठीक है जी, तो ये देखो हमारे पास पाँच दस लाख नब्बे हज़ार माइनस पचास हज़ार और ये अगेन चालीस हज़ार हो गया, तो ये दस लाख आ जाए ठीक है। तो हमारा आंसर जो है वो ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन का सी पार्ट दस लाख आ गया। कितना आ गया बच्चों, दस लाख आ गया। ठीक है बच्चे, समझ लग रहा है ना, दस लाख आ जाएगा ये, ये रहा दस लाख। ओके गाइस, समझ लग गया आपको, ये चीज़ें इस तरीके से सॉर्ट आउट होंगी। तो चलिए अब इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन हम करते हैं, ठीक है जी, और वो क्या है, total of asset side of balance sheet is पच्चीस lakh, debit balance of current account is of Naresh and Vikesh पचहत्तर हज़ार, ठीक है, एंड पच्चीस हज़ार रिस्पेक्टिवली। बैंक लोन आठ लाख का, goodwill एक लाख की, ट्रेड इन्वेस्टमेंट पच्चीस हज़ार की, ठीक है जी। और प्रॉफिट एंड लॉस का डेबिट बैलेंस पंद्रह हज़ार का। Based on the above information capital employed for the purpose of good valuation of goodwill will be. तो इसमें हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, total of asset side, total of assets वो कितना है पच्चीस लाख का। अब हम इसमें से क्या माइनस करेंगे, इसमें से हमें माइनस करना है less bank loan, outside liabilities के रूप में बैंक लोन को हमने माइनस कर देना है। कितने का बैंक लोन है यहाँ पे हमारे पास आठ लाख का, ये ना आठ लाख का, आठ लाख का बैंक लोन हमें माइनस कर देना है। और उसके बाद लेस भी कर देना एक और goodwill, goodwill ऑलरेडी जो एग्जिस्टिंग है उसको माइनस कर दो, वो कितनी है हमारे पास एक लाख की। और पी एंड एल का डेबिट बैलेंस वो भी माइनस कर देना है, पी एंड एल का डेबिट बैलेंस पंद्रह हज़ार का, ठीक है जी। तो ये तीनों चीज़ें माइनस कर देनी है नौ लाख पंद्रह हज़ार। और ये किस में से माइनस करनी है, पच्चीस लाख में से नौ लाख पंद्रह हज़ार माइनस कर दिया तो ये आ जाएगा पंद्रह लाख पचासी हज़ार, ये आ जाएगा पंद्रह लाख पचासी हज़ार ये आ जाएगा। इसको हम क्या बोलेंगे, एक्चुअल कैपिटल एम्प्लॉयड। तो यही हमारा राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर बी। तो गाइस इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हो रहा है, ठीक है जी। मैं एक बार आपको दोबारा बता देता हूँ, ये देखिए, ओके, ये स्लो करके पॉज करके आप इस क्वेश्चन को दोबारा करके देखिए। तो इस वीडियो को मैं यही कंक्लूड करता हूँ। I hope कि आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आप इसी तरह मेरे चैनल को देख के अपने कोर्स को कंप्लीट कर लीजिए। ओके जी, विशिंग यू गुड लक।